चोरा हा चोरा हा जीवन ऐसा चोरा हा एक सड़क शिक्षा के जिससे जीवन में उजी आ रहा है चोरा हा चोरा हा चोरा हा बहनों हम आज मिलकर सीखेंगे दो अक्षर भ और आ ये दो पके हुए आम डाली से लटकते हुए बिलकुल अक्षर आ जैसे लगती हैं एक बार फिर देखो आम आ अच्छी बड़े जोर की चीक आगे थी खेर सुनों आज मैं इकटे मीठे फल के नाम का पहला अक्षर लेकर आई हूं बहित तुम लोग समझ बैठी अच्छा तो आज हम सीखेंगे अक्षर आ समझ गई ना इससे किस पल का नाम चुरू होता है मेरे खयाल में तुम समझी गई होगी आम चलो इसे आप हम लिखते हैं यह आधा गूला फिर एक और आधा गूला फिर वही लेटी लगई खड़ा दंडा आगे एक और खड़ा दंडा और फिर कहीं चत्वाली लकीत और ये पंडिया अक्षर आ एक बाद फिर लिखें देखो आग भगवान का कितना बड़ा वर्दान है आपे चंद्र बिंदू ख आग, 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 आग. विज्टूरे, यह समान क्यों बांध रहा है? काँ जा रहा है? तेही लाम पे जा रहा है क्या? ऐसा ही समझ ले. जीवन भी तो एक तरह की लडाई ही हो है. अरे सीधे से क्यों नहीं कहता कि कमला के पास जा रहा है और वहाँ जाने के लिए तुझे समान की क्या जरूरत है अर शाम तक लोटा ना उसे लेकि कुछ दिनों के लिए जा रहा हूँ मैं वहाँ उसका अपना तो ठोटे काना है कोई ना जो तुघर जमाई बन जाता निजलच कहीं का अमा तुबेकार की बात तो करें मती मैं वहाँ काम करने के लिए जा रहा हूँ यहां क्या कोई काम की कमी है अरे सीधे से कह कि उसके बगार तेरा दिल नहीं लगता बेसरम कहीं का अमा तुचलते बखत सफर तो खुटा करें मती जरा मैं भी तो सुनू तुच्वा काम करेगा वहाँ कमला कार खाना लगा रही ही वहाँ पचास सो उरते काम करेंगी उसमें क्या खा तुने कार खाना लगा रही है अरे बड़ी कलेक्टर बन गई वो तो अब वो पड़ी लिखी है, पढ़ना लिखना सब जाने है पहले तो वो छोड़ गई, अब तू भी छोड़ जा, जा जाके बैठ जा उसके पास मैं क्या करूंगी या चीक है, भीक मागूंगी, भीक मांग के गुजारा करूंगी, इतनी उची हो जाएगी तुम्हारी नक, अम्मा फजूल की बात तो करें मती, हम गरीब जरूर हैं, अगर महने से कमाना जाने है, यह ले, जब तक रहने का ठिकाना करके आऊंगा, तब तक यह तेरे काम आएंग यह रहा उसका ख़त, अगर खुद पढ़ना नहीं आवे न, तो जाके किसे पढ़वा ले, उसने सबसे पहले यही लिखा है, कि ठिकाना होते ही मैं अम्मा को खुद लेने चली आऊंगी ऐसा लिखा है मा अक्षर पहचानती हो न, इसकी छत वाली लकीर आधी काट कर आगे लाए और मोड़कर लकीर आधी काट कर आगे लाए और मोड़कर छोटा सा बोला बनाया बन गे अभा मेरी प्यारी पहनो, आज मैं तुम्हारी लिए लेकर आई हूँ अक्षर भा अक्षर भा लिखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं, बड़ा असान है बस वही अपनी पुरानी तर्केप, लिखे चलो सबसे पहले बनाया हमने ये छोटा सा गोला और फिर खीजी ये सीधी लकीर उससे मिलाकर ये एक बिंदी बनाई इस बिंदी से मिलाकर ये लेटी हुई लकीर खीजी खाड़ा डंडा, छत वालू लकीर और ये बन गया अक्षर भग और ये बन गया अक्षर भग अरे भई, कहां चली, एक बार फिर नहीं देखोगी देखो भ, आ, ड, भार ह, आ, ग, न, आ, भागना प्रिश्ट प्रिश्ट ये अब हम आशा निकार लेगे अब आगी कमला ये बन जी जो समान तु लेगे थी, उने लेगे? ये बन जी, सारा लेलिया वो तो कह रहे थे, कि समान दढ़ा दढ़ी पाया हाँ बिखेगा क्यो नी, हमारा समान जी इतना बढ़िया होता है अब बादी तो लेला ये बासकर ने दे अच्छा बासकर कमला और समान के बासकर देगे हाँ बेंजी वो तो कह रहे थे कि और समान बना है तो वो भी लियाओ वो भी सारा खरीद लेंगे संया पैसो के बार में कुछ कर तो ने आखAy ये देखनो ना बैंजी अब तब जो समान भी आ है अब तो उसके ये पैसे तिया है आधी अक्छा लेकिन ये पैसे मेरे पास नहीं बैंक में रखो जानती है ग्यूँ जितने दिन ये पैसा बैंक में रहता है उतने दिन का इस पैसे पर ब्याज मिलता है और जब चेक काट कर तु लोगों को पैसे देंगे इसमें से तो इसका हिसाब किता भी बहुत आसान हो जाएगा समझी तो क्या आप नहीं रखोगी ये पैसे को बिलकुल नहीं हाद समय दूसरे के सारे की तलाश नहीं करनी चाहिए अपने आप पर भरोसा रखो पहले अपना बारी लोलो ठैज जब चाब कमल आ रहा है आज किक्थी में तु यह लिका था साइद आज आ जाए यह तो बहुत अच्छा रहेगा जन्दी क्यों पुछ रही हूं तुम लोगों का अलग मकान का प्रभंद हो गया है तो क्या आपने तो को गर से निकाल दूभी अरे घर से कहा निकाल रही हूं मामा नह मैं जानती हूं मेरी बात से इंकार करना तो तुने सीखा ही नहीं नहीं लेकिन चलाब उठ बहुत आराम होती का अगर कमल आ रहा है तो घर की जहार कोच कर ले और एक दो खने की अच्छी चीज़े भी बना ले ना उठ रहा उठ आप उठ आप चल्छ आप चल्छ ये है अपना देश भारत भ आ र र त भारत दो सौ साल अंग्रेजों की भुलामी के बार कई नेताओं की कुर्बानियों से हमें आजादी मिली आजादी आजादी पता है हर मिनट हमारे देश में 48 बच्चे पैदा होते हैं इस बढ़ती हुई आबाधी को रोकने में ही हम सब का फला है क्योंकि दूसरे जरुगरत के साधन बढ़ती हुई आबाधी का साथ नहीं दे पा रहे हैं आ ब आ द ई आबाधी आबाधी अरी कमला तूने तो कमाली कर दिया इतना बड़ा कार कहां लगा लिया सत्रा लड़किया काम करती हैं और तू सब की अपसर कीता बहन जी ने तो सब कुछ मेरे उपर छोड़ दिया है और तो और सारे निर्ने भी मैं लेती हुआ आजकर तेरी बहन जी बहुत अच्छी है सच मेरे लिए तो साक्षाद देवी का अवतार हैं अब तू बता मुझे क्या काम करना होगा यह लो बाहर का काम मैं सहर जाओंगी न तो तेरे को भी अपने साथ ले जाओंगी वहां पर क्या काम करना है किस से मिलना है कहां से माल लेना है कहां देना है सब समझ लेना तू परवा नाकर यह तो बस मैं एक ही दिन में सीख लूँगा सव तो है वैसे भी अब तो कितना बदल गया है ना सची सिक्सा से आदमी के चेहरे पर कितना देज आ जाता है अब मैं अधिक गलतिया तो ना करूँ हूं ना बिल्कुल भी नहीं एक बात बदाओं पैंजी तेरी बड़ी तारीब कर रही थी सच हाँ और कहरे थी कि तेरा पती कितना हुश्यार है कितने कम समय में इतना कुछ पढ़ना लिखना सीख गया तेरे साथ रहूंगा तो और चल्दी सीख जाओंगा सो तो है पैंजी ने हमारे रहने के लिए मकान का भी बंदोबस कर दिया है हम जो वहां रहने जाएंगे ना तो माजी को भी बुला लेंगे अम्मा ने तेरे साथ फिर जगडा किया तो मुझी से जगडा करेगी ना तुझे क्या अच्छा जी हमे कुछ नहीं अच्छा नहीं शाम होने वाली कम्रा मैं सुच रहा हूँ गाओ वापस चला जाओं क्यों तुको यह दूरा काम छोड़ के आया है नहीं तो बस यू ही सुन आज का दिन रुचा न तुने अपनी बहन्जी जे पूछा जिनका घर है अच्छा नहीं पूछा आरे कम है तो ? अच्छा नहीं अब देखो आगे हो तो दो चाह दिन ठैरना एक तु सारा काम समझ लो अपना घर भी ठीक ठाक कर लो फिर अपनी अम्मा को लेकर राजाना हूं ठीक है भाहनजी आ ग आग आ आ आ चन्दर बिंदू ख आ भा आग आगाड़ंड रड भा भा एक्की मात्रा रड बेळ भ आगाड़ंड र त भारत आगाड़ंड आगाड़ंग रड़ंड पर मेलत के डगर पे हमको चलते जाना है रहा में शिक्षादी चला के रहा में शिक्षादी चला के अपनी मंजिल पाना है पर में शिक्षादी चला के अपनी मंजिल पाना है